नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, क्या मोदी सरकार को आजकल इस बात की तकलीफ हो गई है कि संसद में मीडिया वालों के कैमरे अब Rahul Gandhi का ज्यादा पीछा करने लगे हैं? जो मीडिया पहले उनका मजाक उड़ाता था, आज गंभीरता के साथ उनके इंटरव्यू करता है और टीवी पर पहले से ज्यादा स्पेस दिया जाता है। संसद से विपक्षी नेताओं की रिएक्शन सामने आते हैं तो टीवी पर और सोशल मीडिया पर दिखाया जाता है। तो शायद मोदी सरकार ने सोचा कि मीडिया को आखिरकार क्या हो गया है। जो मीडिया नाच मेरी बुलबुल की तरह काम करता था वो पंख फैलाने लगा है, तो पर कतरने का काम किया गया है संसद में। पत्रकारिता को पिंजरे में बंद कर दिया गया है और इसे लेकर पत्रकार प्रोटेस्ट करने को मजबूर हो गए। क्या खबर सामने आई है और देश के बड़े-बड़े पत्रकारों के उस पर क्या रिएक्शन है, वीडियो में पूरा विश्लेषण करेंगे। पहले आपको खबर दिखाते हैं, पहले तस्वीर आप देखिए। Rahul Gandhi मीडिया से संवाद कर रहे हैं, कुछ दिन पहले की तस्वीर है। तो दोस्तों, आगे इस तरह का संवाद नहीं हो पाएगा क्योंकि मीडिया यहां तक नहीं पहुंच पाएगा संसद भवन के अंदर। और इसे लेकर क्या खबर सामने आई है, प्रेस क्लब ऑफ इंडिया ने ये प्रोटेस्ट के वीडियो शेयर किए हैं पत्रकारों के, जिसमें पिंजरे में बंद पत्रकार आपको नजर आ रहे हैं। ये मीडिया सेंटर की तस्वीर है जहां पत्रकार प्रोटेस्ट कर रहे हैं और om birla को संदेश दे रहे हैं कि पत्रकारिता पर पहरा मत लगाइए, क्योंकि एक बैन लगा दिया गया है कि आप मकर द्वार तक नहीं जा सकते, जहां पत्रकार सांसदों के इंटरव्यू किया करते थे। विपक्षी सांसदों का, सत्ता पक्ष के सांसदों का, सभी का रिएक्शन लेते थे पत्रकार और उसके बाद वो फीड अपने चैनल को भेजते थे। लेकिन अब वो पहरा लगा दिया गया है कि आप वहां तक नहीं जा सकते, आप मकर द्वार तक नहीं जा सकते, जिसके खिलाफ पत्रकार ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि भैया ठीक है, यहां पर टीवी लगाया है, सदन की कार्यवाही अगर टीवी पर ही देखनी है तो हम घर से भी देख सकते हैं, फिर आखिरकार यहां आने की क्या जरूरत है जब नेताओं का इंटरव्यू ही नहीं ले सकते। अब इसे लेकर देश के पत्रकार क्या कहते हैं। संकेत उपाध्याय कहते हैं, एक वक्त था जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में मात्र 10 मिनट लेट आने पर सारे फील्ड Reporters वॉकआउट करते थे। नेता जब तक सॉरी ना बोले तब तक बात नहीं बनती थी। फिर कॉर्पोरेट मीडिया की नेता गुलामी शुरू हो गई। अच्छा लगा देखकर कि सारे साथी फिर क्रांति कर रहे हैं, पूरा समर्थन है। तो संकेत उपाध्याय बताते हैं कि जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी, कोई नेता देरी से आता था तो पत्रकार बुरा मान जाते थे कि नेताजी हमारे टाइम की भी कीमत है, पत्रकारों का इतना सम्मान तो करिए, जिसके बाद नेता को माफी मांगनी पड़ती थी। ये हालात थे, ये सम्मान था देश की मीडिया का। आगे दोस्तों, इसके अलावा आप देखिए, राजदीप सरदेसाई कहते हैं कि मैं पत्रकार साथियों के साथ हूं, Parliament में जिस तरह बैन लगाया गया है उसको हटाया जाना चाहिए और एकदम से Parliament के अंदर पत्रकारिता आजाद होनी चाहिए, ये राजदीप सरदेसाई कहते हैं। प्रभाकर कुमार मिश्रा कहते हैं कि कुछ लोग पूछ रहे हैं कि इसकी वजह क्या हो सकती है, मुझे वजह तो नहीं पता, अनुमान जरूर लगा सकता हूं। मकर द्वार पर विपक्ष के नेता खड़ा होकर मीडिया से बात करते थे, विपक्ष के नेता सरकार की आलोचना करते हैं, भला बुरा बोलते हैं और कुछ मीडिया वाले उसे दिखाते हैं, हो सकता है यही वजह हो।
यानी प्रभाकर कुमार मिश्रा एक तरह से ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ना पत्रकार वहां जाएंगे, ना विपक्षी नेताओं का इंटरव्यू लेंगे, ना उसे टीवी पर चलाया जाएगा, ना देश के सामने विपक्षी सांसदों की आवाज पहुंच पाएगी। सौरभ शुक्ला लिखते हैं, पत्रकार अब संसद के दरवाजे तक भी नहीं जा सकते। संसद के दरवाजे तक आते जाते पत्रकार सांसदों मंत्रियों से ऑन कैमरा ऑफ कैमरा बात कर लिया करते थे। वैसे ये नए ब्रॉडकास्ट बिल से बाहर की बात है। यानी सौरभ शुक्ला और ज्यादा डरा रहे हैं कि अभी तो ब्रॉडकास्ट बिल आया नहीं है, अभी इस तरह की पाबंदियां लगाई जा रही हैं, तो आगे आप क्या उम्मीद कर सकते हैं। कार्टूनिस्ट मंजुल जो है वो व्यंग्य करते हैं कि स्पीकर सदन के अंदर विपक्ष को कंट्रोल करेंगे और बाहर पत्रकारों को, ये नया भारत है। यानी अंदर विपक्ष के पोस्टर बैनर भी संसद टीवी के कैमरे पर दिखाई नहीं देते, बाहर अब टीवी के कैमरे भी उनको कैप्चर नहीं कर पाएंगे। सत्य तिवारी कहते हैं, पिंजरे में कैद मीडिया पर क्या मीडिया ने खुद ही गोदी मीडिया बनना स्वीकार नहीं किया था? अगर जवाब हाँ है तो फिर आज तकलीफ कैसी है? तो सत्या तिवारी सवाल उठाते हैं कि आखिरकार जब पहले ही मीडिया गोदी मीडिया बन चुका है तो अब आखिरकार सम्मान के लिए प्रोटेस्ट क्यों किया जा रहा है? ये हालात तो आने थे। मीडिया पर पाबंदियों का मुद्दा Rahul Gandhi ने संसद में भी उठाया और लोकसभा अध्यक्ष om birla को क्या बोले, जरा सुनिए।
मीडिया वालों को सर आपने पिंजरे में बंद कर दिया सर, उनको बाहर निकाल दीजिए प्लीज।
एक मिनट। माननीय आप प्रतिपक्ष के नेता हैं और ये मैं आपसे हंस रहे हैं, आप हंस रहे हैं, आप ये तरीका आपका? आप बैठे बैठे टिप्पणी नहीं करें। नो, आपने माननीय प्रतिपक्ष के आप नेता हैं, मैं आपसे ये अपेक्षा करता हूं कि आप नियम प्रक्रिया को पुराना पूरा पढ़ ले पहले एक बार, मुझे अच्छा लगेगा आप नियम प्रक्रिया को पढ़ने पर। कभी भी सदन के मामले के अंदर कभी भी कोई मान्य सदस्य टिप्पणी नहीं कर सकता, यह व्यवस्था अध्यक्ष की होती है, ठीक है ना? ये अध्यक्ष व्यवस्था है। हाँ हाँ बोलिए, आप मुझसे तो बोलिए ना।
एक सेकंड, एक सेकंड सर, माइक सर बेचारे, सर बेचारे सर मीडिया वाले हैं सर, कम
हाँ हाँ, एक क्या, हाँ बेचारे नहीं है वे, बेचारे शब्द मत बोलो उनके लिए।
सर, सर नॉन बेचारे मीडिया वाले हैं सर, नॉन बेचारे सर, नॉट बेचारे मीडिया वाले हैं सर।
नो बेचारे नहीं, हाँ
सर नॉट बेचारे।
एक मिनट, आप, मैं बैठा हूं ना, वह आप आसन पे बात कर रहे हो तो आसन को बात करने दो। नहीं, नो, नो, मैं, मैं बताऊंगा।
सर, नॉट, नॉट बेचारे मीडिया वालों ने कहा है सर कि प्लीज, उन्होंने मुझसे कहा है कि आपसे हाथ जोड़कर कहें कि उनको निकलने दें, क्योंकि वो बड़े डिस्टर्बेंस में है सर।
आप, आप एक मिनट, एक मिनट प्लीज।
संसद में भाषण के बाद Rahul Gandhi ने मीडिया के पत्रकारों से भी मुलाकात की और कहा कि हमारी तरह आप पर भी पाबंदियां लगा दी गई हैं।
नॉर्मली हम लोग पिंजरे में होते हैं, अब आपको कर दिया पिंजरे में।
तो देश के वरिष्ठ पत्रकारों से लेकर विपक्ष के नेता सवाल उठा रहे हैं कि आखिरकार संसद में पत्रकारिता को पिंजरे में कैद क्यों कर दिया गया है। अगर आप इंटरव्यू नहीं ले सकते तो फिर आखिरकार संसद की रिपोर्टिंग के मायने क्या हैं? टीवी पर ही देखना है तो घर बैठे या ऑफिस में बैठकर भी पत्रकार देख सकते हैं। अगर आप अंदर जाकर नेताओं का प्रोटेस्ट कवर नहीं कर सकते, उनका रिएक्शन नहीं ले सकते, तो संसद की पत्रकारिता एक तरह से खत्म करने वाला यह फैसला है। दोस्तों, विपक्षी नेता इसे विपक्ष की आवाज दबाने की बात क्यों बता रहे हैं? क्योंकि सदन के अंदर जब प्रोटेस्ट करते हैं सांसद तो आपने देखा कि संसद टीवी का कैमरा उसे दिखाता नहीं है, उस विजुअल को दिखाता ही नहीं है। या तो स्पीकर पर कैमरा रहेगा या सत्ता पक्ष के मंत्रियों पर कैमरा रहेगा, लेकिन विपक्ष के चेहरों को बहुत कम कवरेज दी जाती है। ऐसे में पोस्टर बैनर लेकर जो विपक्षी सांसद जाते हैं, अक्सर बाहर खड़े होकर प्रोटेस्ट करते हैं और मीडिया वाले उनका इंटरव्यू लेते हैं। पहले आपको याद होगा कि गांधी मूर्ति के सामने खड़े होकर प्रोटेस्ट करने का रिवाज था। अब की बार क्या किया, गांधी मूर्ति को उठाकर ही नई जगह पर शिफ्ट कर दिया गया। गांधी जी की मूर्ति, अंबेडकर जी की मूर्ति प्रेरणा स्थल बना दिया गया एक कोने में कि देखिए प्रेरणा स्थल बना दिया गया है, सारी मूर्तियां एक जगह लगा दी हैं। तो जो रिवाज था प्रोटेस्ट करने का गांधी मूर्ति के सामने, उसका समाधान भी मोदी सरकार ने निकाल दिया। जो पत्रकार विपक्षी नेताओं का इंटरव्यू करते थे उसकी भी निंजा टेक्निक मोदी सरकार ले आई है कि पत्रकारों को वहां तक जाने ही मत दो, ना जाएंगे ना इंटरव्यू लेंगे ना टीवी पर दिखाएंगे, खेल खत्म। और अब ये मामला दिखा रहा है कि पत्रकारिता का खेल खत्म किया जा रहा है। अभी तो ब्रॉडकास्ट बिल आना बाकी है। हम जैसे यूट्यूबर पता नहीं कितने दिन तक निष्पक्ष तरीके से बोल पाएंगे, देश के मुद्दों पर आवाज उठा पाएंगे, या फिर सरकार बताएगी कि आपको क्या बोलना है, कितना बोलना है, कहां तक आप जा सकते हैं, कहां तक आप बोल सकते हैं। आप पत्रकारिता के ऐसे हालात को लेकर क्या सोचते हैं? क्या मीडिया ने अपनी ये दुर्गति अपने आप कराई है? अगर इन टीवी वालों ने पहले प्रोटेस्ट किया होता तो शायद इस बात की नौबत नहीं आती। आज खुद पर ही बीत रही है। इनमें से बहुत सारे पत्रकारों ने कभी सरकार के खिलाफ आवाज नहीं उठाई होगी। बहुत सारे ऐसे पत्रकार भी होंगे जो सरकार का गुणगान करते होंगे, जिन्होंने मोदी जी की भक्ति में कोई कसर नहीं छोड़ी होगी। बहुत सारे ऐसे पत्रकार भी हैं जो इंटरव्यू भी करते हैं तो एकदम चाशनी में भिगो भिगो कर सवाल करते हैं। उनके साथ भी अब ऐसा सलूक किया जा रहा है कि पाबंदियां बताई जा रही हैं कि आप कहां तक जा सकते हैं।
आप मीडिया के ऐसे पनौती काल को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन के जरिए आर्थिक सहयोग भी दे सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।